हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको हैवी कमीज़ की कटिंग बताऊंगा कि किस तरीके से आप उसकी कटिंग करेंगे। और सबसे मेन चीज़, जो हम बॉडी साइज़ लेते हैं यानी कि बॉडी का मेजरमेंट लेते हैं तो उसमें लूजिंग किस तरीके से देंगे। तो चलिए शुरू करते हैं और आपको मैं बताता हूं। तो ध्यान से देखें और इसे अच्छी तरीके से समझें। तो सबसे पहले देखें दोस्तों, यहाँ पे मैंने मेजरमेंट लिखा है जो कि लंबाई है उनतालीस इंच। मैं इसको अड़तीस कर लेता हूँ, आप इसको बढ़ा भी सकते हैं, लेकिन जो मेरा पेपर है इसकी लंबाई इतनी नहीं है, इसलिए मैंने इसको अड़तीस कर लिया। इसमें दोस्तों जो चेस्ट है वो है फोर्टी वन। हम हमेशा प्लस करेंगे फोर्टी वन में थ्री इंच। ये बहुत आसान तरीके से मैं बताने वाला हूँ। तैयार नाप हो जाएगा चवालीस, ठीक है। कमर में प्लस करते हैं हम दो इंच, नाप हो जाएगा इसका अड़तीस। ये हिप है, हिप फोर्टी थ्री है, इसमें प्लस करेंगे थ्री और यहाँ पे नाप हो जाएगा इसका फोर्टी सिक्स। अब दोस्तों ये जो मैंने मेजरमेंट बताया ना, चेस्ट, कमर, हिप, इसमें जो मैंने प्लस करे हैं दोस्तों, जब भी बॉडी का मेजरमेंट लेते हैं अगर हम ये प्लस नहीं करेंगे तो सूट जो है टाइट हो जाएगा, सूट बॉडी पे आएगा ही नहीं, इसलिए हम इस चीज़ को प्लस करते हैं, ठीक है। अलग अलग लोगों के तरीके होते हैं नाप लेने के। अगर आपने नाप वाली वीडियो नहीं देखी तो हमारी मेजरमेंट वाली वीडियो को सर्च करके आप देख सकते हैं, उसमें आपको तरीका बताया गया है कि किस तरीके से आप मेजरमेंट लेंगे। तो ये तीनों नाप में हमने लूजिंग डाल के आपको बता दी। तैयार नाप हमारा ये गोले वाला हो गया, मैं यहाँ पे इस तरीके से कर देता हूँ, आप देख सकते हैं ये तैयार नाप है। उसका दोस्तों बाजू यानी कि स्लीव सात इंच की लंबाई, साढ़े तेरह इंच की गोलाई। उसके बाद नेक, आगे का नेक साढ़े सात इंच होगा और पीछे का नेक आठ इंच है, तीरा सोलह इंच है। इसके हिसाब से मैं आपको कटिंग बताने वाला हूँ। तो कटिंग बताने से पहले आपको थोड़ा पेपर समझा देता हूँ जिससे कि आप अच्छी तरह समझ पाएँ। दोस्तों ये पेपर को मैं इस तरीके से कटिंग करूँगा, लेकिन जब हम सूट को कटिंग करते हैं तो हम सूट को हमेशा इस तरीके से डबल में फोल्ड कर लेते हैं, ठीक है। आप समझिए जो मैं ये कटिंग कर रहा हूँ ये डबल में फोल्ड है, तब आप इजी समझ पाएंगे। तो ये देखिए हमने पेपर को ऐसे ले लिया। अब कई जगह पेपर उठता भी होगा, लेकिन दोस्तों आप इसे इग्नोर करें और मेन जो मैं आपको सिखाने वाला हूँ उस चीज़ पे गौर करें। अब देखिए मैं हल्की हल्की पहले यहाँ पे प्रेस लगा लेता हूँ, जो चीज़ उठ रही है शायद बैठ जाए इससे। तो दोस्तों बहुत ही ईजी तरीका इसमें मैं आपको बताऊँगा। अगर आप इसे नोट करेंगे तो हैवी कमीज़ में आती है, ये जो मेजरमेंट हैवी कमीज़ में आएगा, तो ये बहुत आराम से आप इसको कटिंग कर पाएंगे। तो देखिए सबसे पहले हम यहाँ पर इस तरीके से लेंगे दोस्तों। मैं यहाँ पर आपको मार्कर से बताऊंगा। तो नीचे की साइड में पहले एक निशान लगा लेता हूँ, ठीक है, फिर आपको मैं दिखाता हूँ। तो ये मैं निशान लगा लेता हूँ तकरीबन अंदाजे से काफ़ी आगे तक। ये देखिए, तो ये मैंने आधा इंच छोड़ के निशान लगाया है। अगर आपका ये फिक्स कढ़ाई वाला सूट है तो आप बराबर से लेंगे या फिर तुरपाई का मार्जिन आप पहले से पहले प्लेन कपड़े में छोड़ देंगे। लंबाई जैसे कि मैंने बताया कि अड़तीस इंच की लंबाई में रख रहा हूँ, तो यहाँ से साढ़े अड़तीस इंची टेप को ऐसे रखना है और इंची टेप को बिल्कुल सीधा इसी तरीके से रखना है दोस्तों, जैसे मैं रख रहा हूँ।
और रखने के बाद एक निशान हमें यहाँ पर लगा लेना है। लगाने के बाद अब जो दोस्तों निशान मैं लगाने जा रहा हूँ इसको हम कहते हैं आर्मोल लेंथ, ठीक है। आर्मोल लेंथ हम लगाएंगे इस पर इस साइज़ में साढ़े सात इंच पर, ठीक है। साइज़ क्या है वो मैं रख के भी आपको दिखाता रहूँगा। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे साइज़ 41 है, इसमें प्लस करा तो 44 हो गया। 44 साइज़ की कटिंग है ये, इस चीज़ का ध्यान रखें। हम हमेशा कमीज़ की कटिंग जो सिखाते हैं वो सिखाते हैं दोस्तों आपको तैयार नाप से। तो 44 साइज़ में हम यहाँ पे साढ़े सात पे निशान लगा दिया आर्मोल लेंथ का। उसके बाद जो कमर का निशान लगाएंगे दोस्तों वो निशान लगाएंगे हम यहाँ पर 15 इंच पे। उसके बाद दोस्तों हमारा जो तीसरा निशान होगा वो होगा हमारा साढ़े बाईस इंच पर। ये हमारा हिप का निशान है। इन जितने भी निशान हैं इनको सब सीधे फुट्टे की मदद से हम सीधा कर लेंगे। तो देखिए दोस्तों आप ध्यान दीजिए, मैंने सब निशान यहाँ पर इस तरीके से सीधे कर लिए सीधे फुट्टे की मदद से। अब यहाँ पर देखिए जो मेरा ये निशान था ये साढ़े सात पे निशान है, मैंने लिख दिया है जिससे कि आपको समझाने में आसानी रहे। मैं इंची टेप रख के भी दिखा देता हूँ। दोस्तों ये निशान देखिए जो मैंने लिखा है साढ़े सात, ये साढ़े सात पे है, ये पंद्रह, ये पंद्रह पे है और ये साढ़े बाईस पे है, तो हमने साढ़े बाईस पे रख दिया। अब दोस्तों कौन कौन सा निशान है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। साढ़े सात पे जो निशान है चवालीस इंच का, ये देखिए ये है चेस्ट का निशान। पंद्रह पे जो अड़तीस का है ये दोस्तों है कमर का निशान। हिप पे दोस्तों जो 46 है ये है यानी कि छियालीस इंच, ये है हिप का निशान। तो मैं इस पर्चे को भी हटा देता हूँ। अब देखिए दोस्तों जो चवालीस है, चवालीस का हमें भाग करना है चार जगह, ठीक है, हमें भाग चार जगह करना है। तो इसका जो मेजरमेंट आएगा वो आएगा दोस्तों ग्यारह इंच, ठीक है। तो हमें क्या करना है, जब हम कटिंग करने जाते हैं तो इंची टेप की मदद से हम इसको इस तरीके से दोस्तों ग्यारह रखेंगे तो यहाँ पे निशान लगा देंगे। इसी तरीके से दोस्तों अड़तीस का हमें जो निशान लगाना होगा तो अड़तीस का आधा हो गया दोस्तों हमारा उन्नीस और उन्नीस का आधा हो गया साढ़े नौ। तो हम यहाँ पर इसे इस तरीके से दोस्तों निशान लगाएंगे। ये चौथाई में निशान लगाना, इस चीज़ का ध्यान रखें। इसी तरीके से इसी तरीके से छियालीस का आधा तेईस, तेईस का आधा साढ़े ग्यारह, हम इस तरीके से निशान लगा लेंगे। ये हमारे तीनों निशान फिटिंग के लग चुके हैं। अब दोस्तों आते हैं हम घेरे के ऊपर। अगर किसी को स्ट्रेट घेरा चाहिए यानी कि बिल्कुल सीधा घेरा चाहिए तो साढ़े ग्यारह अगर यहाँ पर है तो नीचे भी हम साढ़े ग्यारह इस तरीके से निशान लगा लेंगे। लेकिन अगर कोई नाप नहीं बताता घेरे का तो हम साढ़े ग्यारह से हल्का सा एक्स्ट्रा कर देते हैं, हम यहाँ पे पौने बारह रख लेंगे, यानी कि टोटल में आधा इंच घेरे को हम बढ़ा देते हैं। अगर कोई भूल जाता है कस्टमर बताना तो इस चीज़ का ध्यान रखें। अब आता है दोस्तों सेफ पट्टी। सेफ पट्टी को हम इस तरीके से लेंगे और नीचे वाला जो कमर का निशान है इस पर इस तरीके से मिला देंगे और यहाँ पे निशान लगा देंगे। ये हो गया हमारा फिटिंग का चेस्ट से कमर तक। अब दोस्तों कमर से हिप तक भी हमें इस तरीके से रखना है और ऐसे निशान लगा देना है। ये निशान दोस्तों हमारा हो गया। हिप के पास हम इस तरीके से क्रॉस में बना लेंगे जिससे पता रहेगा हमें यहाँ पे कट लगाना है, यहाँ से चाक ओपन होंगे। अब यहाँ से इस निशान से नीचे घेरे के निशान तक हमें ऐसे फुट्टा रखना होगा और दोस्तों यहाँ पर हमें निशान लगा लेने हैं। तो ये दोस्तों हमारा निशान पूरा फिटिंग का लग चुका है। अब जितना आप मार्जिन एक्स्ट्रा देना चाहते हो, ठीक है, फोल्ड मतलब चाक फोल्ड के लिए उतना निशान आप लगा लीजिए। और मार्जिन में भी जितना देना चाहते हो आप मार्जिन का भी चाहें तो लगा लें, अगर आप बिगनर हैं। वैसे मैं आपको बताना चाहूँगा आप यहाँ पर जो है सिर्फ दो इंच का एक्स्ट्रा मार्जिन ले लें, ये दो इंच का यहाँ पर, दो इंच का यहाँ पर, और इसको सेम सेफ पट्टी की मदद से दोस्तों निशान लगा लें। तो ये सबसे बढ़िया तरीका होता है, इससे बिल्कुल बढ़िया कट जाता है। और लेकिन यहाँ पर हम थोड़ा ऊपर तक लेके आते हैं और इसको ऊपर तक मिला के दोस्तों निशान लगाते हैं, ठीक है। अगर आप यहाँ तक लगाओगे तो लूज टाइट करने की अगर यहाँ से आगे फिटिंग में मान लो टाइट हो गया तो दिक्कत होती है, इसलिए इस तरीके से हम निशान लगा सकते हैं। हम यहाँ से इसे कटिंग कर लेंगे। तो ये तो मैंने दोस्तों आपको फिटिंग का बता दिया, कहाँ कहाँ पे लेंथ रखी जाएगी ये सब आपको डिटेल में बता दिया। लेकिन अब आता है दोस्तों अपना फ्रंट रखना, यानी कि सबसे मेन पार्ट जो है इसके अंदर फ्रंट रखना, जो लोगों को सबसे ज़्यादा कन्फ्यूजन होती है, एक तो आर्मोल लेंथ में, एक फ्रंट में। तो दोस्तों इस साइज़ के अंदर मैंने यहाँ पर साढ़े सात पे आर्मोल लेंथ रखा है, साढ़े सात पे आर्मोल लेंथ रखा है। यहाँ पे आप जो रखेंगे दोस्तों इसको कहते हैं फ्रंट। तो इस साइज़ में जो फ्रंट होगा वो ज़्यादातर दोस्तों आता है साढ़े तेरह इंच, ज़्यादातर यानी तेरह, तेरह का हाफ साढ़े छः, ठीक है। ये आपका फोर्टी फोर साइज़ के अंदर होगा साढ़े छः इंच का फ्रंट। और दोस्तों अगर आपको फ्रंट समझ नहीं आता कि फ्रंट किस तरीके से नापा जाता है तो इसके ऊपर हमने डिटेल वीडियो बनाई है, आप सर्च करके वीडियो को देख सकते हो कि आखिर फ्रंट का नाप कैसे लेते हैं और किस तरीके से रखेंगे, ठीक है। तो दोस्तों ये हमारा इस तरीके से साढ़े छः पे निशान हो गया। अब आ जाते हैं दोस्तों ऊपर की तरफ में तीरा। तो सबसे ऊपर जो लंबाई का निशान हम लगाते हैं तो तीरा यहाँ पे दोस्तों देखिए सोलह इंच है जो हमने मेजरमेंट करा है बॉडी का, और बैक गला आठ इंच है। कभी भी बैक गला आठ इंच होगा तो तीरे, इसमें तीरा क्या करा जाएगा दोस्तों, हम टोटल साढ़े तीन इंच कम कर देंगे। तो सोलह में से जब हम साढ़े तीन इंच कम करेंगे तो कितना रह जाएगा दोस्तों, ये देखिए ध्यान से, तो एक इंच देखिए सोलह था तीरा, एक दो तीन साढ़े तीन, ठीक है, साढ़े बारह हो गया। अब साढ़े बारह का हाफ जो होगा दोस्तों वो होगा सवा छः। तो हमें इंची टेप को ऐसे रखना है सवा छः और यहाँ पे निशान लगा देना है। और ये निशान दोस्तों लगाने के बाद बाजू का मार्जिन भी इसी में ऐड होगा। तो ये तीरा हमने किस तरीके से निकालेगा इसके ऊपर भी दोस्तों हमने डिटेल वीडियो बनाई हुई है। तो ये जो आपको मैं कटिंग दिखा रहा हूँ, कटिंग तो मैं आपको करके दिखा रहा हूँ, लेकिन ये फ्रंट आर्म लेंथ इन सब के ऊपर हमने डिटेल में वीडियो बनाई हुई है। और फिर भी अगर आप चाहते हैं हमसे ऑनलाइन सीखना तो दोस्तों स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर आप हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और हमारी ऑनलाइन क्लासेस ले सकते हैं। तो दोस्तों ये जो निशान लगाया है, अब इस निशान लगाने के बाद अब दोस्तों यहाँ पर हमें इंची टेप को ऐसे ही लेके आना है और यहाँ लगाना है गले का ब्रॉड, जो कि हम ज़्यादातर इसमें हैवी साइज़ में छः इंच रखते हैं। मैं मैं तो छः इंच रखता हूँ, अलग अलग तरीके लोगों के, तो छः का आधा तीन इंच हमें इस तरीके से निशान लगा लेना है। और यहाँ पर जहाँ पे हमने तीरे का निशान लगाया, यहाँ पे तकरीबन आधा इंच का हम इस तरीके से डाउन में निशान लगाएंगे। अब देखें दोस्तों हमें क्या करना होगा, पहले तो गले के ब्रॉड से डाउन वाले निशान पर हम इस तरीके से निशान लगा लेंगे। उसके बाद इस निशान से नीचे वाले निशान तक हमें इस तरीके से रखना है और ऐसे निशान लगा लेने हैं।
दोस्तों निशान लगाने के बाद अब दोस्तों यहाँ से हमें सेव देनी है। तो देखिए अलग अलग तरीके हैं, कई लोग यहाँ पे एक इंच का निशान लेके फिर लगाते हैं, लेकिन मैं इस तरीके से नहीं लगाता। मैं जो लगाने वाला हूँ दोस्तों ये आपको मैं बताऊँगा कि कैसे लगेगा, सिर्फ एक अंदाज़ा होता है। आपको इस तरीके से ऐसे ऐसे अंदाजे से एक निशान लगाना है। बस याद रखें ये जो आप लगा रहे हैं इसकी जो सेफ है ना, ये सेफ अच्छी आनी चाहिए। अब आप देखेंगे यहाँ पे कितनी गैपिंग आ रही है दोस्तों, डेढ़ इंच आ रही है। लेकिन अगर आप एक इंच इस तरीके से कर दोगे तो यहाँ पे होगा ये कि आपका ना आर्म लेंथ बढ़ जाएगा। और हर किसी की अलग अलग कटिंग होती है, तो मैं यहाँ पर कभी भी इस तरीके से नहीं बताता। यहाँ पे बस सेफ अच्छी आ जाए। और ये मेरा मार्कर है, मैं आपको चौक से भी दिखा देता हूँ कि चौक से कैसे सेफ आएगी, क्योंकि चौक अगर आप बड़ा लोगे तो यहाँ पर सेफ अच्छी आएगी। तो ध्यान से देखेंगे, ये चौक है, इसको मैं निशान लगाता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों असल सेफ ये आई जो मेरी चौक वाली है, आप देख सकते हो मार्कर वाला निशान कहाँ जा रहा है। तो ये चीज़ होती है मेन, आपके यहाँ पे सेफ अच्छी आनी चाहिए। अब अगर आप बिगनर हैं तो मैं आपको राय दूंगा कि आप हमेशा पहले बैक वाला काटा करें। तो बैक पल्ले को आप यहाँ पे तकरीबन एक इंच के आसपास बढ़ा के कटिंग कर लें। तो कैसे कटिंग करेंगे, तो यहाँ पे देखिए दोस्तों मैंने निशान लगाया है, इस निशान से इस निशान तक पहले आप मिला लेंगे ऐसे, ठीक है। और यहाँ पे भी मैं चौक का इस्तेमाल करूँगा, चौक से एक अच्छी सेप आ जाएगी। और इसको हम ऐसे करके डाउन करते हुए इस तरीके से दोस्तों हम मिला लेंगे। देख सकते हैं आप चौक का निशान। तो अब करते हैं दोस्तों इसकी कटिंग। पूरा मार्कर मैं आपको बता चुका हूँ कि किस तरीके से लगाना है। तो इसके लिए आपको कटिंग करने के लिए सबसे पहले ऊपर आप सीधा कटिंग करेंगे, फिर दोस्तों डाउन में कटिंग कर देंगे। अब इसको ऐसे कट करके हटा दें। अब मैंने जो आपको बताया कि आप बिगनर हैं तो हमेशा बैक पल्ले को कटिंग करें, वरना आप फ्रंट को भी कटिंग कर सकते हैं। तो मैं पहले बैक पल्ले को ही कटिंग करके दिखाता हूँ आपको। तो देखिए इस तरीके से इतना इतना एक्स्ट्रा छोड़ के बैक पल्ले को हम ऐसे कटिंग करेंगे। और ये देखिए मैं थोड़ा डाउन में ले रहा हूँ ये, ठीक है, जो निशान सीधा है ना इससे थोड़ा डाउन में ले रहा हूँ। और फिर यहाँ पे ऐसे कट लगा दूंगा। ये कट लगाने से क्या होता है दोस्तों, ये नोक कभी कभी कपड़े की ना बढ़ती है, वो चीज़ बढ़ेगी नहीं और फिटिंग लगाने में आसानी होगी। अब इसी निशान पे नीचे तक दोस्तों मैं इसको कटिंग कर लूँगा। ये देखिए, और ये पेपर है तो थोड़ा हिल रहा है, लेकिन कपड़ा होगा तो बहुत आराम से आप इसको कटिंग कर सकते हैं। अब देखिए दोस्तों पूरा पैटर्न कटिंग हो चुका है। अब देखिए एक कट आपका घेरे पे आएगा, एक कट आपका यहाँ पर हिप पे आएगा, ये कट है इसको आप लगा लें, एक कमर पे आएगा और एक आपका ये आएगा, ये दोस्तों चेस्ट वाला निशान है, ठीक है। उसके बाद आएगा दोस्तों आपका गले के ब्रॉड का। तो ये हमने यहाँ पर आपको पूरी कटिंग बता दी कि किस तरीके से हम फ्रंट वाले पल्ले को कटिंग करेंगे। अब दोस्तों करना क्या होगा आपको, जैसे आपने ये पल्ला कटिंग किया है सेम आपको बैक पल्ले पे भी इसको रख के अच्छी तरीके से पूरी कटिंग कर लेनी, बिल्कुल सेम। जब आप बैक पल्ले को कटिंग कर लेंगे तो आपको यहाँ पे क्या करना है, इस पल्ले को फ्रंट वाले को अलग करना और उसके बाद बस ये जो निशान है इस निशान पे अपना फ्रंट वाला हिस्सा यानी कि फ्रंट मुड्ढा छाट लेंगे। ये देखिए मैं छाट के दिखा देता हूँ आपको इस तरीके से।
ये देखिए आपका फ्रंट छाट लेंगे तो आपका ये फ्रंट छट जाएगा। तो इस तरीके से आपकी पूरी kameez cutting हो जाएगी। लेकिन इसमें जो अब सबसे मेन चीज़ बताने वाला हूँ, इस चीज़ को नोट करें। दोस्तों जो मेन चीज़ है वो ये है कि ज़्यादातर हैवी साइज़ में क्या होता है, बगल की साइड यानी कि ये जो साइड है इस साइड में झोल हो जाती है। तो आपको क्या करना होगा, यहाँ पर इस साइड में जब भी तीन इंच प्लस करेंगे ऐसे, ठीक है, इकतालीस में तीन प्लस करा चवालीस हो गया, आपने मेजरमेंट आर्म लेंथ पे रख लिया। लेकिन यहाँ पे तकरीबन आपको इस तरीके से इंची टेप से आधा इंच के आसपास का ऐसे निशान लगाना है, ठीक है। और निशान लगा के इसको ऐसे सीधा रखेंगे और ये कान होती है दोस्तों, इस कान को निकालना है, ठीक है। इस तरीके से आप यहाँ पे आधा इंच निकालिए, आप एक पैर का भी निकाल सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि आधा इंच का ही निकालना है। तो ये कान जब आप निकाल लोगे ना तो ये जो बगल में झोल पड़ती है वो आपकी झोल ख़त्म हो जाएगी। और उसके बाद आपको जो कपड़े के यहाँ सेफ दिख रही है, जो ज़्यादा तिरछी जा रही थी, आप चाहे तो इसको भी इस तरीके से सीधा कर सकते हैं। ये देखिए ऐसे सीधा कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपके कान भी ख़त्म हो जाएगी और बहुत अच्छी फिटिंग आएगी। आप इसको कटिंग को एक बार आजमाना ज़रूर, जो मैंने आपको बताया है। तो दोस्तों पूरी कटिंग मैंने आपको बता दी। अब मैं आपको बताता हूँ कि बाजू की कटिंग हम किस तरीके से करेंगे। तो मैं इसको हटा देता हूँ। उसके बाद दोस्तों देखिए जो हमारे पे कपड़ा था, ये जो मतलब जो हमारा पेपर बचा है, इस पेपर को लेंगे। अब पेपर को लेने के बाद दोस्तों मैं सिर्फ एक बार जो आपको कटिंग करके दिखा रहा हूँ, चलो मैं आपको दोनों ही दिखा देता हूँ। जैसे डबल हमने इस तरीके से इसको मिला लिया, ठीक है। मिलाने के बाद हल्का सा इसको ऐसे फोल्ड करेंगे, फिर दोस्तों इसको एक बार ऐसे मिलाएंगे, ठीक है। मिलाने के बाद दोस्तों इसको भी इसी तरीके से फोल्ड कर लेंगे। अब यहाँ पे दोस्तों हल्की सी हम प्रेस इस तरीके से लगा लेते हैं जिससे कि थोड़ा सा ये बैठ जाए, ठीक है। हम यहाँ पर इसका फुट्टा भी रख लेते हैं। अब देखिए दोस्तों लंबाई है बाजू की सात इंच की, साढ़े तेरह इंच की गोलाई है। तो हमें इस तरीके से एक निशान लगाना है, एक यहाँ पे निशान लगाना है, तुरपाई के फोल्ड के लिए हो जाएगा दोस्तों। अब यहाँ पर बाजू की लंबाई थी सात इंच, तो हमें यहाँ पर साढ़े सात इंच इस तरीके से निशान लगाना है। और अब जो निशान मैं लगाने जा रहा हूँ इसको हम कहते हैं बाजू आर्म लेंथ, जो कि हम लगाएंगे साढ़े तीन इंच पर। इसको भी हम इस तरीके से सीधा कर लेंगे। अब दोस्तों जो हमने साढ़े सात पे निशान लगाया था, यहाँ पे रखेंगे बाजू की मोहरी का मेजरमेंट जो कि है साढ़े तेरह इंच। साढ़े तेरह का हाफ होगा दोस्तों पौने सात, पौने सात का दोस्तों। अब यहाँ पर आपको जो चवालीस इंच है, ठीक है, चवालीस का आपको क्या करना है दोस्तों, या तो एक बाइसेप्स का नाप होता है हमारा, ये बाइसेप्स होता है, इसका मेजरमेंट लेते हैं। तो इसके मेजरमेंट में हमने आपको कई तरीके से बताया हुआ है, लेकिन अगर आपका इसका मेजरमेंट नहीं है तो आपका जो भी साइज़ है, जैसे चवालीस साइज़ है तो इसका पाँचवा भाग करना है, जो कि तकरीबन मेरे हिसाब से निकलेगा साढ़े आठ के आसपास। तो आपको इंची टेप से साढ़े आठ इस तरीके से निशान लगा देना है। और ये लगाने के बाद सीधे फुट्टे की मदद से दोनों निशानों को ऐसे मिलाना है और यहाँ पर भी आपको इस तरीके से मिला देना है, ठीक है। नीचे कभी-कभी मार्जिन कम भी होता है तो वो एडजस्ट हो जाता है। अब दोस्तों इसको हम कटिंग करेंगे, तो कटिंग के लिए ये देखिए हम इसको इस तरीके से कटिंग करेंगे।
और जो निशान हमने लगाया था यहाँ पर इसको उतार देंगे। ठीक है, ये हमारी कटिंग हो चुकी बाजू। अब यहाँ पर हम इसको मार्जिन को कटिंग करेंगे, जितना मार्जिन हम देना चाहते हैं, और फिर इसको ऐसे सीधा कर देंगे। यहाँ पे दोस्तों फोल्ड के लिए हम कट लगा लेते हैं, यहाँ पे तुरपाई के फोल्ड के लिए हम कट लगा लेते हैं दोस्तों। अब ये जो निशान लगाया था हमने मार्कर से, इसको हम सीधा कटिंग कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए बाजू कटिंग हो चुकी। अब साइज़ में हम इस तरीके से जो हमारा साइज़ था जहाँ पे हमने साढ़े आठ इंच रखा था, यहाँ पे कट ज़रूर लगाएंगे। उसके बाद एक कट हमारा यहाँ पर आएगा। अब दोस्तों ये पेपर है तो मैं हाथों से ऐसे घुमा रहा हूँ, लेकिन कपड़ा होगा तो वो एक ही जगह जमा रहेगा, एक ही जगह आपको हाथ चलाना होगा पूरा। ठीक है, ये गत्ता है इसलिए मैं इसको इस तरीके से कटिंग कर पा रहा हूँ। अब इसको हम इस तरीके से डबल में देखिए डबल है ये, ठीक है, इसको हम ऐसे रखेंगे सेंटर वाली जगह से। अब हम दोस्तों फ्रंट कटिंग करेंगे, तो देखिए हम थोड़ा इसको इस तरीके से करेंगे और इसको यहाँ पर ऐसे करके तकरीबन एक इंच के आसपास आर्महोल कट करना है। तो एक इंच के आसपास जब आर्महोल कट करेंगे तो दोस्तों ये पता रहेगा हमारा फ्रंट है, और यहाँ पे जो झोल पड़ती है वो झोल ख़त्म होती है, इसलिए हम इसको कटिंग करते हैं। तो ये देखिए दोस्तों हमारा इस तरीके से बाजू कटिंग हो जाएगी। ये छोटी बाजू है, बड़ी बाजू भी होगी वो भी आपकी इसी तरीके से होगी, बस उसका निशान थोड़ा बड़ा लगेगा। तो दोस्तों आपको कटिंग कैसी लगी कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। Thank you for watching.